जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। वीडियो में जानेंगे भादो महीने की अष्टमी, जिसे राधा अष्टमी के नाम से जाना जाता है। व्रत उपवास कैसे करना है, कब खोलना है, किस तरह से पूजा आराधना करनी है, इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी है। ध्यान से सुनिएगा और अंत तक बने रहिएगा। किसी कारण से अगर उपवास इत्यादि नहीं भी कर पाते हैं तो मात्र इन दो कार्यों को कर लेने से आप अपने वैवाहिक जीवन की अड़चनों को दूर कर सकते हैं, संतान सुख प्राप्त कर सकते हैं और पति पत्नी में निश्चित रूप से प्रेम बढ़ा सकते हैं। जैसे कि आप जानते होंगे, राधा अष्टमी जो कि अपने आप में भगवान श्री कृष्ण के अर्धांग के जन्म उत्सव के रूप में माना जाता है, ऐसी मान्यता है। राधा रानी ने भगवान श्री कृष्ण का साथ देने के लिए और हमेशा उनके साथ रहने के लिए इस दिन धरती पर जन्म लिया था। भक्तजन इस दिन उपवास रखते हैं और सुंदर भाव से जैसे भगवान श्री कृष्ण का जन्म उत्सव मनाते हैं, ठीक उसी विधि से राधा अष्टमी का भी उपवास रखते हैं। कहा जाता है यह दिन राधा रानी के सुंदर जन्म उत्सव के स्वरूप में माना जाता है। इस वर्ष अपने आप में कई तरह के दुर्लभ सहयोग हो रहे हैं। अगर किसी कारण से उपवास नहीं कर सकते हैं तो भी आप सभी को सबसे पहले इस दिन राधा नाम का जाप जरूर से करना है। जय श्री राधे, जय श्री राधे कहते हुए आप 108 जो है बार या एक माला का जाप करिएगा, या अपने जो है टेप रिकॉर्डर में राधा चालीसा का, राधा नाम मंत्र का, राधा रानी से जुड़े हुए जो मुख्य चालीसा इत्यादि होती है, राधा चालीसा इत्यादि, इनका भी आप जाप और पाठ करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी कामना सिद्ध होती है। भगवान श्री कृष्ण के किसी दिव्य मंदिर में जहाँ राधा रानी विराजमान हो, वहाँ श्रृंगार की सामग्री अगर आप समर्पित कर कर आते हैं तो जीवन में आने वाली विपत्ति, रोग, संकट, कष्ट, धन की कमी इत्यादि भी दूर होती है, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। कहीं राधा कृष्णा का भगवान जी का जो सुंदर मंदिर है वहाँ संकीर्तन में अगर शामिल होते हैं कीर्तन इत्यादि में, तो भी आप राधा अष्टमी का संपूर्ण फल प्राप्त कर लेते हैं, ऐसी मान्यता है। इस दिन गुलाब का फूल भी राधा रानी के चरणों में और भगवान श्री कृष्ण के चरणों में समर्पित करने से जीवन में पति पत्नी का कलह कलेश खत्म होता है और आने वाली विपत्तियों से भी पूर्ण रूप से निदान होते हुए मनचाहा प्रेम मिलता है। 2024 में राधा अष्टमी अपने आप में दुर्लभ सहयोगों के साथ 11 सितंबर के दिन मनाई जाएगी। इस दिन बहुत सुंदर अवस्था में भाग्य बदलने वाले सहयोग हो रहे हैं। 10 सितंबर को रात्रि ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट से राधा अष्टमी अर्थात भादो महीने की अष्टमी आरंभ हो जाएगी। जैसा आप जानते होंगे, कई भक्तजन अष्टमी का व्रत भी करते हैं, तो उदय तिथि के अनुसार 11 सितंबर को ही करेंगे। तो 10 सितंबर को यह शुरू हो जा रही है और इसका समापन 11 सितंबर की रात ग्यारह बजकर छियालीस मिनट के आसपास होने वाला है। तो इस शुभ दिन में आप उपवास इत्यादि करें। अब राधा अष्टमी का जो व्रत है वह भी कई सरल नियमों के तहत भी किया जाता है, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले जान लेते हैं शुभ मुहूर्त। जैसे कि राधा रानी का जन्म दोपहर में 12 बजे के आसपास हुआ था, भगवान श्री कृष्ण का रात्रि को हुआ था और राधा रानी का जन्म दोपहर में हुआ था, ऐसा शास्त्रों में कहा गया है। तो दिन में शुभ मुहूर्त हो रहा है ग्यारह बजकर दो मिनट से एक बजकर इकतीस मिनट के आसपास।
इस शुभ समय में आप सभी पूजा करें। किसी कारण से अगर ऑफिस वगैरह रहता है और आप राधा रानी का दोपहर में पूजा नहीं कर सकते हैं तो सुबह या शाम जो है आप राधा अष्टमी मना सकते हैं। सुंदर स्वरूप में कोई दिक्कत की बात नहीं है। सबसे पहले आपको पूजा विधि कैसे रखनी है, नियम कैसे लेना है, ध्यान से सुनिए। आप सभी ब्रह्म मुहूर्त में स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर निरंतर राधा राधा नाम जाप करें। इस राधा राम नाम है जो उसे किसी भी अवस्था में चलते फिरते आप जाप कर सकते हैं, इसमें कोई विधान की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले राधा रानी का जो प्रिय रंग है वह गुलाबी है और नीला और बैगनी रंग उन्हें काफ़ी प्रिय है, तो इन्हीं रंगों का चुनाव करें, या तो गुलाबी या नीला या आप जो है बैगनी रंग का चुनाव करें अपने लिए और राधा रानी के लिए नए पोशाक ला रहे हैं तो इन्हीं वस्त्रों का चुनाव करें। सुंदर स्वरूप में जहाँ पर भी राधा रानी और श्री कृष्ण भगवान की मूर्ति प्रतिमा विराजमान है वहाँ पर आप सुंदर चौकी स्थापित करें, चारों तरफ गुब्बारे इत्यादि लगाएं, सुंदर सजावट करें, उनके समक्ष एक दीप प्रज्वलित करें और भोग प्रसाद इस दिन क्या बनाना है, आप सभी पुआ पूड़ी जो भी बनाते हैं अत्यधिक प्रिय है, कोई विशेष इसमें विधान नहीं है, परंतु अरबी की सब्जी, अरबी की अलग-अलग तरह से कोई व्यंजन बनता है या अरबी की सब्जी इत्यादि आप राधा रानी के समक्ष प्रस्तुत करें, उन्हें भोग लगाएं। तत्पश्चात जो है आप व्रत का संकल्प जो है प्रथम में ले लीजिएगा। अब इस व्रत को कई तरह से किया जाता है। कई भक्तजन सिर्फ सुबह बारह बजे जब राधा रानी का जन्म करवा देते हैं उसके बाद ही व्रत उपवास खोल लेते हैं। कई भक्तजन पूरे दिन भर में निर्जल रखकर रात्रि को जब अष्टमी तिथि समाप्त हो जाएगी दूसरे दिन, उस दिन भी व्रत अपना करते हैं, खोल लेते हैं। और कई भक्तजन रात्रि को साधारण सरल तरीके से फलाहार कर कर भी अपने व्रत उपवास को खोल लेते हैं। तो तीन तरह से यह व्रत किया जाता है। एक तो दिन में बारह बजे जैसे सुबह से व्रत करते हुए दोपहर में राधा रानी का पंचामृत से अभिषेक कराकर विधि विधान से पूजन कर कर दीप उत्सव कर कर या जो भी विधान आप करना चाहें उस स्वरूप में पूजा इत्यादि कर कर दिन में ही व्रत उपवास खोल लेते हैं बारह बजे को। कई भक्तजन शाम को जब पूजा पाठ हो जाए साधारण सरल तरीके से दिन भर पूजा इत्यादि कर कर राधा रानी का जन्म करवाने के बाद शाम को प्रदोष काल बीत जाने के बाद सामान्य सरल तरीके से नमक युक्त भोजन कर लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। तीसरा, कई भक्तजन जो है पूरी रात्रि और दिन निर्जल और निराहार व्रत रखते हैं, फलाहार इत्यादि भी नहीं लेते हैं, अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार इस व्रत को लेते हैं। कई भक्तजन अष्टमी तिथि बीत जाने के बाद ही अपने व्रत को खोलते हैं। तो सभी की अपनी मान्यता है, सभी की अपनी श्रद्धा भावना है, उसी के अनुसार आप व्रत उपवास लीजिएगा। यह व्रत सभी तरह से सरलतम और कठिनतम तरीके से किया जा सकता है। ठीक है जी, यह भी बात हो गई। अब आप सभी को अगर आप पूरे दिन भर में जो है व्रत कर रहे हैं तो शाम को चंद्र देवता को अर्घ देकर या तारों को अर्घ देकर भी व्रत खोल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो इस तरह से आप सरलतम तरीके से राधा अष्टमी का व्रत तीन चार तरह से कर सकते हैं अपने क्षेत्र के अनुसार। जो ब्रजवासी हैं या राधा रानी के मंदिर के जो जानकार होते हैं या वहाँ रहने वाले व्यक्ति जो जहाँ राधा रानी का जन्म हुआ है वहाँ पर यह मानते हैं कि यह व्रत करने का दिन नहीं है, यह एक उत्सव का दिन है। जिस तरह से लल्ला घर में पैदा होता है, लाली घर पर पैदा होती है, ठीक उसी तरह से यह दिन है। तो इस दिन व्रत उपवास करने की हमें आवश्यकता नहीं है। यह दिन उत्सव का है, खुशी मनाने का है, तो उसी स्वरूप में हम इसे करेंगे। तो अपने क्षेत्र के अनुसार आप कार्य कीजिएगा बहुत सरलतम तरीके से। यह कार्य आपको करना है। राधा रानी को श्रृंगार की वस्तु अत्यधिक प्रिय है, तो अगर आपसे संभव हो, वैवाहिक अड़चन आ रही है, जीवन में पति पत्नी के प्रेम नहीं है, तो आप राधा रानी के मंदिर में जाकर जो है राधा अष्टमी के दिन सुहाग की सामग्री समर्पित कर कर आ सकते हैं। घर पर भी राधा रानी की प्रतिमा फोटो विराजमान है तो भगवान श्री कृष्ण के साथ उन्हें जो है सुहाग की सामग्री जरूर से समर्पित करवाइएगा, करिएगा आप अपने हाथ से। जीवन में आने वाली विपत्ति खत्म होगी। इस तरह से आपको कार्य करना है। यह दिन बहुत शुभ माना जाता है, बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। इस जो है दिन भाग्य की रेखाएं बदलती हैं, ऐसा शास्त्रों में कहा जाता है। इस दिन आप एक माला आप जो है या देवी सर्वभूतेषु राधा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं या साधारण सरल तरीके से राधा राधा नाम का भी स्मरण कर सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण खींचे चले आते हैं उस घर में जिस घर में इस कलयुग में राधा रानी के नाम मंत्र का जाप होता है। इस तरह से यह जानकारी थी, उपाय थे और पूरे नियम मैंने आपको बताए। वीडियो उचित उपयोगी रहती हैं तो लाइक करें, शेयर करें, कोई भी प्रश्न हो पूछ लीजिएगा। जय श्री राधे।